नमस्ते, प्रणाम, हार्दिक अभिनंदन। आप सुन रहे हैं Sootji Boley। इस वाचक कन्या का नाम इशिता है और क्या आपने ये मुहावरा सुना है त्रिशंकु बनना? इसका अर्थ होता है अधर में लटके रहना, ना इधर का रहना ना उधर का। पर अगर मैं आपको ये कहूँ कि त्रिशंकु और कोई नहीं इक्ष्वाकु वंश के अयोध्या के राजा थे तो, तो आइए जानते हैं कि त्रिशंकु की कथा क्या है। त्रिशंकु का असली नाम राजा सत्यव्रत था, जो कि राजा हरिश्चंद्र के पिता थे। उन्होंने एक बार ये इच्छा अभिव्यक्त करी अपने गुरु ऋषि वशिष्ठ को कि मैं स्वर्ग जाना चाहता हूँ। तो ऋषि वशिष्ठ बहुत खुश हुए कि अरे वाह, मेरे शिष्य की कामना देखो कि उसको स्वर्ग की प्राप्ति करनी है। पर जस्ट बाद सत्यव्रत कहते हैं कि मुझको अपने शरीर के साथ स्वर्ग जाना है। तो ऋषि वशिष्ठ क्रोध में कहते हैं कि तुम्हारी बुद्धि को क्या हो गया है, क्या तुम्हें ये पता नहीं है कि स्वर्ग में इस पंचभूत से शरीर को ले जा नहीं सकते हैं, ये तो प्रकृति के नियमों के विरुद्ध है, तुम क्या सोच रहे हो? तो राजा सत्यव्रत कहते हैं कि अगर आप यज्ञ करने को मुझको सह शरीर स्वर्ग पहुंचाने को सज्ज नहीं है तो मैं किसी और से यज्ञ करवा सकता हूँ। तो ऋषि वशिष्ठ इतना क्रोधित हुए कि उन्होंने कहा कि जैसे तुम्हारी बुद्धि के विचार हो गए हैं ना, वैसे ही तुम चांडाल बन जाओ। अब इससे पहले मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूं, मैं थोड़ी सी बैक स्टोरी देती हूँ आपको राजा सत्यव्रत के बारे में। एक बार जब वो अपने राज्य में राज कर रहे थे तो उन्होंने एक स्त्री को एक रोते हुए बालक को ले जाते हुए देखा। तो राजा सत्यव्रत ने उस स्त्री से पूछा कि तुम इस बालक को कहाँ लेकर जा रही हो? तो उसने कहा कि मैं इस बालक को किसी अमीर घर में देकर आना चाहती हूँ ताकि मुझे इसके बदले थोड़ा सा धन मिल सके, ताकि मैं अपने बच्चों का पालन पोषण कर सकूं। सारे राज्य में अकाल पड़ा हुआ है और कुछ भी हमारे पास खाने को नहीं है। तो राजा सत्यव्रत उस स्त्री की व्यथा को समझते हैं और कहते हैं कि देवी, आप अपने घर जाइए, मैं मेक श्योर करूंगा कि आपके पास खाने पीने को सब कुछ हो। तो इस प्रोसेस में जब वो रोज उनके पास खाना पीना देकर आते थे और सब कुछ ठीक चल रहा था, तो एक बार जब उन्हें कुछ भी नहीं मिलता उनके लिए खाना ले जाने को, तो वो ऋषि वशिष्ठ की गाय का वध कर देते हैं बिल्कुल गलती में। तो ऋषि वशिष्ठ तब क्रोध में आकर उनको पिशाच बनने का श्राप दे देते हैं। तो फिर काफी साधना आराधना बहुत पूजा पाठ करने के बाद वो पिशाच की योनि से बाहर निकलते हैं और मनुष्य योनि में वापस आते हैं। तो ये स्त्री पता है और कोई नहीं, ऋषि विश्वामित्र की पत्नी थी।
तो coming back to the main story, अब जब ऋषि वशिष्ठ ने त्रिशंकु को चांडाल बनने का श्राप दिया और वो चांडाल बन गए, तब वो भटकते भटकते जाते हैं ऋषि विश्वामित्र के पास। अब क्योंकि राजा सत्यव्रत ने अपने टाइम में ऋषि विश्वामित्र के घर के लिए इतना कुछ किया था, तो ऋषि विश्वामित्र कर्ज समझकर उनके लिए ये कार्य करने को तत्पर हो जाते हैं। ऋषि विश्वामित्र अपने सारे तेज के साथ त्रिशंकु को भेजते हैं स्वर्ग की ओर उनके शरीर के साथ। पर जैसे ही सारे देवता ये देखते हैं कि कोई ऊपर की ओर आ रहा है और शरीर के साथ, तो वो उसको नीचे की तरफ दबाते हैं। तो त्रिशंकु लटके रह जाते हैं बीच आसमान में, ना स्वर्ग के रहते ना धरती के रहते। यहाँ से बना वो मुहावरा। तो फिर ऋषि विश्वामित्र बहुत ज्यादा क्रोध में, बहुत ज्यादा तेज में कहते हैं कि अगर तुम सब देवताओं ने त्रिशंकु को स्वर्ग में अभी नहीं लिया तो मैं इसके लिए अलग से एक स्वर्ग बनाऊंगा। जब इंद्र ने ये सुना तो उन्होंने सोचा कि स्वर्ग बनेगा, एक और इंद्र होगा, फिर से सारे देवता बनेंगे, सारा संचालन खराब हो जाएगा। तब इंद्र ने त्रिशंकु को एक दिव्य शरीर दिया जिसकी वजह से वो स्वर्ग जा पाए। इंटरेस्टिंग राइट? ऐसी ही और कथाएं सुनने के लिए सब्सक्राइब करें और फॉलो करें Sootji Boley को। May the Shakti be with you.